जी तो स्टूरेंट्स हम कौन सा चैप्टर अपना कर रहे थे जोग्रिफी की बुख क्लास एट्थ की जोग्रिफी की बुख उसका चैप्टर नमबर वन हम कर रहे थे और दो टॉपिक्स अल्रडी हम कर चुके हैं आज का हमारा टॉपिक क्या है टाइप्स ओफ डिस्रिबूशन मैप यानि कल हमने जो है वो मैप की फोर टाइप्स की थी और आज जो मैप की चौती टाइप है डिस्रिबूशन मैप उसकी हम अगे फर्दर टाइप्स देखेंगे अब जो हमारा distribution map होता है उसकी कितनी types होती है उसकी two types होती है dot method and shading method Well students, today our topic is types of distribution map and we have two types of distribution map and these two types are dot method and shading method First of all, हम देखेंगे कि दोनों में क्या चीज़े same है या दोनों में comparison क्या है In dot method, we use dot symbol जब हम map को बनाते हैं तो उसमें हम क्या करते हैं उसमें हम dots लगाते हैं और यह अभी मैं आपको picture दिखाऊंगी तो देना आपको बहुत अच्छे तरीके से आप उस चीज़ को understand कर पाएंगे Second चीज़ है shading method तो जैसे कि word shading से ही थाबित हो रहा है कि जब आप map बनाओगे shading method के जरीए तो उसमें आप क्या करोगे map में shade करोगे different colors के जरीए like dot method में आप just dots लगाएंगे ठीक है वो शो करेगा कि कहां पर क्या है और shading method में हम different colors यूज़ करते हैं और shades के जरीए colors के जरीए हमें पता चलता है कि कहां पर क्या है ठीक है Second चीज़ हमारा जो dot method है उसमें हम किसी भी area की population या number of cattle को show कर सकते हैं इसी तरह shading method में हम लोग अपना जो agricultural production है उसको हम वो जो है वो बताते हैं ठीक है कि हमारा कोई भी area है या हमारे अगर हम पूरे मुल्क की बाग कर रहे हैं तो हमारे इस सूबे में यहां पर जंगलात है यहां पर जो हैं फसले हैं यहां पर हमारा desert है ठीक है तो इस shading method के जरीए हम different colors कर देते हैं जैसे हम आम में एक picture बनाते हैं drawing की book में या कहीं पे भी तो उसमें हम लोग क्या कर देते हैं different colors कर देते हैं और हमें अंदाजा हो जाता है कि like a fruit बनाया अगर हमने तो हमें अंदाजा हो जाता है कि उसकी stem का color brown है या green है और वो fruit red है या orange है और उसके लावा उसके leaves जो हैं वो किस color के हैं सेम इसी तरह जब हम shading method के जरीए map बनाते हैं तो उसमें हम different colors करते हैं ठीक है और तीसरी जो चीज होती है जो सबसे एहम चीज एक map को बनाते हुए आपको अपने जहन में रखनी है वो एक specific key होती है हमने जब भी कोई map बनाना है तो उसके map के एक कौने पे किसी भी उपर वाले कौने में या नीचे वाले कौने में एक special किसम की की देते हैं जिससे map को पढ़ने वाले को अंदाजा हो जाता है कि जहां जो color है या जहां अगर कही dots ज्यादा है तो वो उनका क्या मतलब है अग उसमें भी हम जो है उसकी के तरूब बताते हैं कि हमने different colors दे दिये होते हैं कि जहां पर green color है इसका मतलब है वहां पर fields पह कहरा है जहां पर बहुत जदा dark green color है उसका मतलब वहां पर forest है और जहां पर yellow color है या brown color है तो that means के वहां पर क्या है उस map में वो हमारा desert है या हमारी जो है वो ऐसी जगह है जो के production के काबल नहीं है और अगर वहाँ पर blue color है तो that means कि उसका मतलब क्या है वहाँ पर पानी मुझूद है समंदर दरिया या कोई नदी नाला मुझूद है ठीक है तो क्या चीजें है main points जो है वो हमारे क्या है कि हमारा आज का topic है types of distribution map ठीक है or how many types are there of this map there are two types dot method and shading method in dot method we use dot symbol dot as a symbol and in shading method we use different colors different shades for for showing or for the symbol of different agricultural productions okay second thing in dot method we we show the population or the number of cattle and in shading method we show the agricultural production for dot method we have a specific key and for shading method we also have a specific key now I will show the maps of these two types and you will understand what is dot method and what is shading method first of all we see the dot method you see in some provinces there are little dots few dots and in some provinces there are many dots okay अब specific key इसकी क्या है यहां देख रहे हैं लिखा हुए one dot is is equal to fifty thousand persons यानी एक dot एक बंदे को शोनी करेगा population के या cattle के बारे में अगर हम बता रहे हैं तो हमारा एक dot एक का मतलब नहीं है एक dot किसके बराबर है पच्चास हजार के बराबर है तो अगर हम इन dots को count करेंगे तो उ लिखे हैं like देख रहे हैं one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen sixteen seventeen और eighteen like eighteen हो गए nineteen या twenty जितने भी dots हैं उनको हम की के जो की में हमें उन्होंने hint दिया हुआ है यहां हमें जो चीज बताई वी के हमारा एक dot fifty thousand के बराबर है तो हम इन सारे dots को अगर count कर लेते हैं और उन dots को हम fifty thousand से multiply कर लेते है तो इससे हमारे पास original जो उस province की population है वो क्या है आ जाएगी समझागी बचो कि like देखें अगर हमारे पास nineteen dots थे तो उनको हमने multiply किससे कर देना है fifty thousand से तो हमारे पास answer आ जाएगा और फिर हमें क्या पता चल जाएगा कि हमारे उस province में जो लोग हैं वो कितने हैं और उनकी त जादा जो है वो कितनी है ठीक है सेमी सी तरह आप दूसरे provinces में देख रहे हैं कि यहां पर dots जो हैं वो इस province से थोड़ा ज्यादा है और इस province में इतस एरिया में आके हद से ज्यादा dots है इसका मतलब क्या है कि यह जो सूबा है बाकी जगों पर भी उसकी population बहुत ज्यादा ह मगर इस province के इस area में population जो है वो हद से ज्यादा और यह जीज क्या थाबित करती है कि यह हमारा industrial area होगा मेबी यह हमारा working area होगा जो city है वो area होगा जहां पर सबसे ज्यादा हमारा business area यह हमारा जो है ज्यादा लोग रह रहे हैं ज्यादा रहाइश है यहां पर सहूलियात जिन्दगी जो है वो ज्यादा है तो वहां पर अबादी भी क्या है हमारे पास ज्यादा है तो students I think तो आप लोगो clear हो गया होगा कि हमने जब ये map बनाया उसके बाद हमने dots के साथ इसको show किया और then सबसे main चीज हमने उसकी specific key भी यहाँ पर provide की कि कितने dots जो हैं वो कितने के बराबर हैं और अगर हम उसकी population का rate मालूं करना चाते हैं तो हम इसकी की help से हम क्या करेंगे कि हम उसको multiply कर लेंगे उसके साथ तो हमारे पास उस area की population जो है वो आ जाएगे और आप यहाँ भी देख रहे हो कि इस province में totally dots नहीं है that means कि इसके अंदर यह नहीं है कि इसके मतलब इसके अंदर अबादी नहीं है यह actually हमारा disputed area है तो उसके मतलब उनों ने बताया और ना ही हम उसके मतलब जो है वो main चीज़ यह है कि जिन provinces को हम ज्यादा एहमियत देना चाह रहे हैं उसको हम show कर रहे हैं और जिन को नहीं यह जिन से यह बहुत dark color है यहां आपको नज़र आ रहे है तो इसका मतलब जहां जहां बहुत dark color है वो हमारा क्या है forest है जो थोड़ा light green color तो नहीं है यह लेकिन उससे थोड़ा lighter color है तो यह क्या है हमारे small trees है यानि यह forest area तो नहीं है लेकिन यहां पर trees बहुत ज़्यादा है ठीक है तीसरी चीज है yellow color तो यह क्या है desert vegetation यानि जहां जहां पर आप देख रहे हैं कि रेगिस्तान वाला area है वहां वहां पर कहीं कहीं जो है वो थोड़े बहुत पौदे वगरा है ठीक है तीसरी चीज है हमारी चौथी चीज है हमारी यह वाला color ठीक है यह इस color से भी थोड़ा lighter color है ठीक है और यह क्या बता रहा है कि हमारे मुल्क में किन किन सूबों में कहां कहां पर rice की production हो रही है ठीक है यानि मुलक में मुलक के सुबों में कहां कहां पर चावल की काश तोरी कहां कहां चावल हो गाया जा रहा है वो हमें Shading Method से बड़ा exactly पता चल सकता है ठीक है और लास्ट चीज क्या है की में लास्ट चीज है Wheat की Production यानि अगर हम देखना चाहरे है कि हमारे मुलक में जो है वो गंदुम कहां कहां उग रही है हमें गंदुम कहां से बासानी मिल सकती है गंदुम की Production कहां कहां पर हो रही है तो वो सारा हमें जो है वो इससे पता चल जाता है और अगर आप मैप बना लेते हैं और मैप के साथ आप कीश होनी करते हैं तो आपका मैप जो है वो कम्प्लीट नहीं है ठीक है मैप तब कम्प्लीट होगा जब मैप के साथ आप उसकी इंफोमेशन दोगे उसकी की दोगे क्योंकि पढ़ने वाले को या कल को आपको जरूरत पढ़ती है उसी दुबारा मैप को देखने की तो आपके पास की मौजूद होगी आप उस की को देखोगी और आपको फॉरान अंदाजा हो जाएगा कि कहां कहां पर क्या है कौन से शेट का क्या मतलब है या कौन से डॉट जो है वो कितने population के persons जो हैं वो उनके बराबर है ठीक है students तो हम एक बार फिर से दुबारा से इस चीज़ को revise कर लेते हैं कि आज हमने पढ़ा क्या geography की book class 8 की उसका chapter number 1 हमारा आज का topic थर types of distribution map and we have two types dot method shading method main points उसके क्या थे कि dot method में हम dots को as a symbol use करते हैं shading method में shade करके then dot method में हम लोग mostly जो है population जो है यहाँ फिर number of cattle को show करती है और हमारा जो shading method है वो हमें help करता है यह बिताने के लिए कि हमारे मुल्क में agriculture production कहां कहां पर कौन कौन सी है and दोनों के लिए हमें एक specific key की ज़रूरत पढ़ती है ठीक है और यह हमारा dot method उसकी specific key हमारे पास और यह हमारा shading method और उसकी specific key हमारे पास मुझूरत है और students आपका home work यह है कि आपने अपनी copies पे इन दोनों को जो है वो आपने draw करना है दोनों maps को और दोनों maps को draw करके आपने अपने तरीके से करनी है थेंक यू